समस्कार दोस्तों एक बर फिर से स्वागत है आप सभी दोस्तों का आपके अपने चैनल स्टडी मैवे में जैसे कि आप सब जानते हैं अल ओवर इंडिया अगर कोई भी इंजिनिक्स रिलेटेड जॉब्स आती है फिर नोटिफिकेशन आता है तो सबसे पहले वीडियो आपको हमारे इस चैनल पर बे पहुंत सके तो सब्सकर आपके आपके नहीं बहुत ही जाया है जो मैंने दे रखाया आपको लिंक उसको डाउनलोड करके वहाँ से आप अपना रिजर्ट चेक कर सकते हैं अपने नाम या फिर रोल नंबर से आज यानि के 28th February 2019 को ये रिजल्ट आया है जिसमें इंजिनेरिंग सर्विसेज मेंस के लिए जो भी कैंडिडेट्स क्वालिफाइओ किये उनके सबके नाम एज वेल एज उनके रोल नंबर सबके मैंशन है तो देख लेते एक बार क्या-क्या है इस नोटिफिकेशन में the candidate of those candidates in purely provisionally at all the stages of examination subjected to satisfying the prescribed eligible condition the candidate declaring qualified are required to appear in the engineering services means examination 2019 to be held on 30 June 2018 यानि कि जो आपका means का examination वो 30 June 2019 को होगा आपका प्रेलिम 6 जनवई 2019 को हुआता और आज आपके 28 फरवरी डेट हो चुकी है March, April, May, June यानि आपके पास में चार महिने का टाइम है आपके means के लिए तो I hope आप अच्छे से जिनका भी qualify करता है वो अच्छे से prepare करिए अपने सभी चीजों को छोड़ दिये किसी भी दूसरे exams में आप divert मत होईए आप SSCJE की तरफ मत divert हो जाईएगा या फिर कोई आप PSE आपका जिसमें भी लगता है या फिर कहीं आप सोचे एक मैं RRB के तियारी करने लग जाओं अगर आप अपने पूरा जो आपकी प्रैक्टिस है वो एक एक एक्जाम के प्रती है अगर आप अपने जोर को डिवाइड कर देंगे जैसे कोई भी आदमी दो नावों को एक साथ लेकर के पार नहीं कर सकता है कभी भी नदी को तो सिंगल नाव पर बैठी है दो या दो से ज्यादा एक नाव से ज्यादा नाव पर मत बैठी है तो डेफिनेटले आप इस एक्जाम को क्लियर कर जाएंगे मेंस को तो जिनका भी हुआ है आई होप उनको बैस्ट अफ लख में तरफ सिर्फ जिनका नहीं हो ए उनको निरास करने के जिरूत बिलकुल भी नहीं है क्योंकि आरजबी जेई है और भी बहुत सारे एक्जाम्स हैं इंजिनेरिंग्स रिलेटेट तो 30 जून 2019 को इनका मेंस का एक्जामिनेशन होगा ओके फ्रेंट्स इन्होंने फाइनली इन्होंने और भी बोला है दा क्वालिफाइडेटेटर फॉर्द एडवाइस तो रेफर तो रूल्स अफ इंजिनेरिंग्स एक्जामिनेशन 2019 देट 26 9 2018 यानि कि जो आपका एडवर्टाइसमेंट आया था 26 9 2018 में उसमें काफी रूल्स और रेगुलेशन थे रिगार्डिंग्स एक्जामिनेशन ओके और इसमें मेडिकल स्टेंडर्स होता है अलग से मिनिस्ट्री आफ रेलवे यानि रेलवे के अंदर जो अलग से मे एक्जामिनेशन 2019 यानि कि आपका जब एक्जाम होगा यानि कि 30 जून 2019 उससे तीन मेहने तीन वीक पहले यानि तीन हफते पहले आपका एडमिट कार्ड आपकी कमंस्मेंट वेबसाइट यानि कि UPSC के वेबसाट पर अप्लोड कर दिया जाएगा वहां से आप इसको टाउ 2019 वेबसाइट आपके जो कट-off मार्क्स है प्री के वह आपको अभी नहीं बदाए जाएगे आफ्टर दा एक्जामिनेशन ऑफ प्रेलेंस आफ्टर दा एक्जामिनेशन ऑफ मेंस आफ्टर दा इंटर्व्यू आफ पूरा आपका जब प्रोसीजर है वह तीन हो यानि कि प आपका फाैनल सेलेक्शन लिस्ट आ जाएगी उस फाैनल सेलेक्शन लिस्ट के साथ साथ में आपके cut-off लिस्ट आएगे के cut-off मार्क्स आएंगे तो उधर बता दिये जाएंगे कि आपको कितने cut-off आपके mark्स बन रहे है यानि कि after the interview जो आपको final result आएगा ना उसमें आपक का स्कोर काड अप्लोड हो जाता है definitely September, October, November के बीच में आपके क्या बोलता है cut-off list आ जाती है उसके बाद में finally आपका December में आपका score download हो जाता है जो fail हो जाते है उनका भी upload होता है scorecard और जो pass होते है उनका scorecard भी definitely upload होता है तो आपको अंदाज लगजाता है का आप कितने mark से पीछे रहे हैं तो देखते हैं आगे क्या है union UPSC has a facilitate counter at its campus candidate may obtain any information clarification regarding their examination result on working days between 10 a.m. to 5 p.m. in person on or over telephone number that much that much from it this country okay यानि कि अगर आपको कोई भी doubt होता है regarding mains के या फिर pre-k या फिर cut-off से या फिर result के रिगार्डिंग आपको कोई भी doubt होता है पूछ सकते हैं और by आप खुद से जाकर के भी पूछ सकते हैं okay finally इसमें results है इसमें role number wise भी आपका result आप check कर सकते हैं साथी साथ में name भी दे रखा है अगर आप किसी अपने friend का check करना चाते है तो भी इसमें name के wise भी आप इसमें role number check कर सकते हैं finally अपने देख लेते हैं काफी सारी students को इसमें qualify किया है इसमें काफी सारी students है इसमें काफी सारी students है साथी साथ में civil engineering electrical engineering का भी इसमें result है electrical mechanical सबका है तो आपको मैं description link के अंदर दे दूँगा वहां से आप इसको download कर सकते हैं अपना role number as well as name check out कर लीजिएगा ताकि आपको कोई भी doubt न रहा जाए friends यहां पर आप देख सकते है यह electrical electrical engineering का आपका है यह result definitely okay friends I hope आपको यह वीडियो बहुत पसंद आया होगा जिसको भी पसंद आता है like करिए ज्यादा ज्यादा share करिए ताकि सबको पता चल सके कि ESE का pre car 2019 का result आप अपना check कर लीजिए thank you for watching this video friends